Welcome to student success by JS Dhanju. Students, आज के इस वीडियो में हम Police Constable के एग्जाम में आए हुए कंप्यूटर सेक्शन के सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और इसके साथ-साथ उन्हीं क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीट होते हैं वो सारे क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो की PDF File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। PDF आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में से मिल जाएगा। Let's start with question number 1। Which language is comprised of binary coded instructions? सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि बाइनरी का मीनिंग क्या होता है। तो बाइनरी का मीनिंग होता है 0 एंड 1, मीन 0 एंड 1 की फॉर्म में कौन सी लैंग्वेज वर्क करती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, मशीन लैंग्वेज। अच्छा, मशीन लैंग्वेज को हम लो लेवल लैंग्वेज भी बोलते हैं। तो चलिए मैं आपको कंप्यूटर लैंग्वेजेस के बारे में बता देता हूं। तो कंप्यूटर लैंग्वेजेस टू टाइप्स की होती हैं, low level language and high level language. Low level language is further divided into two parts, that is machine language and assembly language. Machine language सारा काम जीरोस एंड वंस की फॉर्म में करती है, that is binary form. Assembly language में निमोनिक्स बनाए जाते हैं, मतलब शॉर्टकट्स टाइप, जैसे ऐड, सब्ट्रैक्ट, तो ये हो गए निमोनिक्स। अच्छा, हाई लेवल लैंग्वेजेस कौन-कौन सी हैं? तो C, C plus plus, Java, Python, P H P, Pascal, dot net, ये सारी लैंग्वेजेस क्या हैं? High level languages. तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। कई बार क्या होता है, सभी लैंग्वेजेस दी होती हैं, उनमें से हमें चूज करना होता है कि हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी है, तो आप चूज कर पाओगे। Next question, which of the following device is used for input and output? इनमें से कौन सा डिवाइस इनपुट एंड आउटपुट दोनों पर्पस के लिए यूज होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, मॉडम। ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है। अच्छा, मॉडम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो सारे मैं अभी आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहले कंप्यूटर से जब डेटा मॉडम तक आ रहा है तो it means input हो रहा है, तो मॉडम क्या हो गया? Input device. उसके बाद ये डेटा टेलीफोन लाइन से होते हुए मॉडम की हेल्प से कंप्यूटर तक जाता है, तो ये क्या हो गया? Output device.
उसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि कौन सा डिवाइस मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन का फंक्शन परफॉर्म करता है, तो इसका आंसर भी मॉडम ही होगा। मॉडम मॉड्यूलेशन भी करता है और डीमॉड्यूलेशन भी करता है। अब है कि जब डाटा डिजिटल सिग्नल से एनालॉग में कन्वर्ट हो रहा है तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं मॉड्यूलेशन। उसके बाद जब डाटा एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट होता है तो उसे हम बोलते हैं डीमॉड्यूलेशन। तो मॉडम से ज्यादा से ज्यादा यही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, एक चीज जो आपको एग्जाम की प्रेपरेशन के टाइम पे याद रखनी है कि आपने आज का काम कल पे कभी नहीं डालना, because जो इंसान आज का काम कल पे डालता है वह लाइफ में कभी ग्रो नहीं कर सकता। अगर आपने यह डिसाइड किया है कि मैंने यह काम करने के बाद ही सोने जाना है तो आप उस काम को कंप्लीट करने के बाद ही सोने जाओ। इससे आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आएगा और स्टेप बाय स्टेप आप सक्सेस की ओर बढ़ते चले जाओगे। तभी तो कहते हैं मंजिल उन्हीं को मिलती है जो निरंतर चलते हैं, because consistency is the key to success. Next question, which of the following statement is correct about the DVD? तो डीवीडी के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, DVD is an optical disc. अच्छा, डीवीडी सीडी की तरह ही नजर आती है, लेकिन डीवीडी की कैपेसिटी जो है वो सीडी से ज्यादा होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं सीडी की। तो सीडी की फुल फॉर्म होती है कॉम्पैक्ट डिस्क और सीडी की कैपेसिटी होती है 700 एमबी। उसके बाद है डीवीडी। तो डीवीडी की फुल फॉर्म होती है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क और डीवीडी की कैपेसिटी होती है 4.7 जीबी एंड 8.5 जीबी। तो डीवीडी दो कैपेसिटीज में आती है, जैसे यहां पे लिखा हुआ है 4.7 जीबी, तो ये कम कैपेसिटी वाली डीवीडी है। कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स मैंने पढ़े और उन्होंने मुझे पूछा था कि ट्रिपल सी के लिए यानी कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट्स कौन सी बुक बेस्ट है। तो मैंने काफी बुक्स देखी, लेकिन उनमें से मुझे ये बुक अच्छी लगी क्योंकि इसमें लेटेस्ट सिलेबस अवेलेबल था और सबसे बड़ी बात, यह बुक इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। ये ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है और इस बुक को
चक्षु आरआर पब्लिकेशंस ने लॉन्च किया है।
यह बुक आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इसमें ट्रिपल सी का कंप्लीट सिलेबस कवर हुआ है और लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग इन्होंने यह डिजाइन किया है।
जो स्टूडेंट्स बिगनर्स हैं उनके लिए यह बुक बहुत ही अच्छी है, because start से लेके एंड तक इसमें ईच एंड एवरीथिंग सिलेबस के अकॉर्डिंग कवर की गई है।
एमसीक्यूज की फॉर्म में इनके प्रैक्टिस सेट्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं, जिसे पढ़कर आप अपनी तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं।
Next question, what does W three C stands for? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, World Wide Web Consortium. अच्छा, अगर डब्ल्यू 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 की बात करें तो ये वर्ल्ड वाइड वेब इसका आंसर होगा, लेकिन अगर डब्ल्यू थ्री सी की बात करें तो उसका आंसर होगा वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम। उसके बाद अगर फोर टाइम्स डब्ल्यू आ जाए तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि अगर फोर टाइम्स डब्ल्यू आए तो उसकी फुल फॉर्म क्या है। अच्छा, वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म है क्या चीज? तो world wide web worm oldest search engine था जो कि पहले यूज होता था लेकिन आजकल यूज नहीं होता। तो सर्च इंजन क्या होते हैं? जहां पे हम कुछ भी सर्च कर सकते हैं, जैसे Google, Yahoo, ask dot com, M S N dot com, Bing, about, AltaVista. तो बहुत सारे सर्च इंजन हैं जो सर्चिंग पर्पस के लिए यूज होते हैं। तो वैसे ही W W W and W, तो वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म भी एक सर्च इंजन है। Next question, what is the full form of ARPANET? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, advanced research projects agency network. तो अर्पानेट के बारे में हमें ये और भी कुछ चीजें हैं जो पता होनी चाहिए। तो ये J C R Licklider and Bob Taylor, तो इन दोनों ने मिलके अर्पानेट को डेवलप किया था। ये 1966 के टाइम की बात है। तो ये अर्पानेट किस लिए आया था? तो ये नेटवर्किंग पर्पस के लिए आया था, सो that कि जो दूर पड़े हुए कंप्यूटर्स हैं, मींस रिमोट कंप्यूटर्स हैं, उन्हें कनेक्ट किया जा सके। तो अर्पानेट फर्स्ट नेटवर्क था जिसे इन्वेंट किया गया था। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है कि सबसे पहला नेटवर्क कौन सा था, तो इसका आंसर भी अर्पानेट ही होगा। तो उसके बाद है कि फर्स्ट टाइम कंप्यूटर्स को कनेक्ट कब किया गया था, तो अर्पानेट 1966 में इन्वेंट हुआ था और फर्स्ट टाइम कंप्यूटर्स को 1969 में कनेक्ट किया गया था।
उसके बाद एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब नेटवर्क आ गया तो उसके बाद इंटरनेट कब आया? तो इंटरनेट 1990 में आया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछ लिया जा चुका है। अब इंटरनेट की बात हुई है तो डब्ल्यू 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 के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि वर्ल्ड वाइड वेब WWW की फुल फॉर्म होती है। तो वर्ल्ड वाइड वेब को किसने इन्वेंट किया था? तो वर्ल्ड वाइड वेब को Tim Berners Lee named person ने इन्वेंट किया था। और कौन से ईयर में किया था? 1989 में। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद मैंने बताया कि 1990 में इंटरनेट आया था। तो 1990 में इंटरनेट आ गया। तो जब इंटरनेट आ गया तो HTML भी इन्वेंट हो गई 1990 एंड 1991 के इन बिटवीन। तो HTML को किसने इन्वेंट किया था, यह क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया जाता है। WWW and HTML दोनों को इन्वेंट करने वाला टिम बर्नर्स ली ही पर्सन है। Next question, a computer that operates on digital data. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, डिजिटल कंप्यूटर। तो डिजिटल डेटा पे कौन सा कंप्यूटर ऑपरेट करता है? Digital computer. तो ये देखिए टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ये देखिए बेस्ड ऑन मैकेनिज्म कौन कौन से टाइप्स हैं कंप्यूटर के। तो ये है एनालॉग, डिजिटल एंड हाइब्रिड। तो पहले इनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये देखिए, जैसे आपने घर पे लैपटॉप या डेस्कटॉप देखा होगा तो वो क्या है? Digital computer. और अगर आप एनालॉग की बात करो तो आपने ईसीजी मशीन वगैरह देखी होगी, तो वो क्या है? Analogue computer. तो जो कंप्यूटर्स एनालॉग सिग्नल्स पे वर्क करते हैं उन्हें हम एनालॉग कंप्यूटर्स बोलते हैं। तो ये इनकी एग्जांपल है pressure gauge, ECG machine etcetera. अगर हम बात करें डिजिटल कंप्यूटर्स की, तो डिजिटल कंप्यूटर्स कौन से होते हैं? वो कंप्यूटर्स जो बाइनरी सिस्टम पे वर्क करते हैं। बाइनरी सिस्टम में क्या आता है? जीरोस एंड वंस। और जीरोस एंड वंस कंप्यूटर अच्छे से अंडरस्टैंड करता है। अच्छा, अगर आप हाइब्रिड की बात करते हो तो इन दोनों कंप्यूटर्स की क्वालिटीज जिस कंप्यूटर में हो उसे हम बोलते हैं हाइब्रिड। बाकी ये साइज पे बेस्ड और पर्पस पे बेस्ड कंप्यूटर्स भी होते हैं, तो इनके बारे में भी थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। जैसे super computer, main frame computer, mini computer, micro computer, और माइक्रो कंप्यूटर के अंडर आते हैं ये तीन computers, desktop, laptop, palm top.
तो ये नेम्स आपको पता होना चाहिए। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऑप्शंस में से चूज करो कौन सा कंप्यूटर एग्जिस्ट करता है और कौन सा नहीं। तो आपको इन ऑप्शंस का अगर पता होगा तो आप बता पाओगे कि ये वाला कंप्यूटर एग्जिस्ट करता है। General purpose computers common computers होते हैं और स्पेशल पर्पस कंप्यूटर्स वो कंप्यूटर्स होते हैं जो कि स्पेशली सिंगल टास्क के लिए बनाए जाते हैं। Next question, which type of database schema defines how the data will be stored in a secondary storage? Data को सेकेंडरी स्टोरेज में यानी हार्ड डिस्क में कैसे स्टोर किया जाता है, तो ये कौन सा डेटाबेस स्कीमा हमें बताता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option A, physical database schema. तो ये देखिए, ये आपके सामने है इंटरनल लेवल। तो इंटरनल लेवल को हम फिजिकल स्कीमा भी बोलते हैं और कॉन्सेप्चुअल लेवल को हम लॉजिकल स्कीमा बोलते हैं। और ये सबसे टॉप में है एक्सटर्नल लेवल। तो एक्सटर्नल लेवल को हम व्यू स्कीमा या व्यू लेवल भी बोल देते हैं। तो अगर आप फिजिकल स्कीमा की बात करो तो यहां पे सारा कुछ स्टोर होता है, और अगर आप कॉन्सेप्चुअल स्कीमा की बात करो तो यहां पे लॉजिकली डाटा कैसे रखा जाएगा ये चीजें पता चलती हैं। और अगर आप एक्सटर्नल लेवल की बात करें तो यहां से पता चलता है कि यूजर को डाटा का किस तरह का व्यू नजर आएगा। तो ये डीबीएमएस के थ्री लेवल्स होते हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि डीबीएमएस आर्किटेक्चर के कितने लेवल्स हैं, तो इसका करेक्ट आंसर होगा थ्री। तो ये लेवल्स ऑफ आर्किटेक्चर पे मैं एक अच्छी सी वीडियो बना दूंगा जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। मैं इसके बारे में कंप्लीट नॉलेज आपको प्रोवाइड कर दूंगा। Next question, what is DBMS? तो डीबीएमएस की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, database management system. तो ये देखिए, जैसे ये यहां पे बताया हुआ है कि रिलेटेड डेटा जो कि आपस में रिलेट करता है डेटा, उसे ऑर्गेनाइज किया हुआ है और उसे कहां पे डाल दिया जाता है? डेटाबेस में। मींस ऑर्गेनाइज्ड जो डेटा होता है वो कहां पे होता है? डेटाबेस में। और उस डेटाबेस को मैनेज करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर यूज होता है, तो उसे हम बोलते हैं डीबीएमएस, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। तो उस सॉफ्टवेयर की हेल्प से यूजर वन, यूजर टू, यूजर थ्री इस डाटा को यूज कर सकते हैं डेटाबेस में से।
अच्छा, एक क्वेश्चन और भी है जो कि काफी बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। तो यूजर एंड डेटाबेस के in between as an interface कौन काम करता है? तो DBMS acts as an interface between user and database. तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। Next question, which of the following device is a portable device? तो पोर्टेबल डिवाइस कौन से होते हैं? तो पोर्टेबल डिवाइसेस वो डिवाइसेस होते हैं जिन्हें इजीली कैरी किया जा सके। तो इनमें से कौन सी चीज है जो इजीली कैरी हो सकती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option A, laptop. Next question, what does LAN stand for? तो लैन की फुल फॉर्म क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, local area network. अच्छा, लैन के अलावा भी काफी सारी फुल फॉर्म है जो कि आपको पता होनी चाहिए। ये सारे क्या हैं? Types of computer network. तो लैन के अलावा है मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो ये लोकल एरिया नेटवर्क है, जैसे ऑफिस का नेटवर्क हुआ। तो ये मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया है, नेटवर्क है, जैसे ये एक सिटी का नेटवर्क हो गया। उसके बाद है वैन, तो वैन है वाइड एरिया नेटवर्क, जैसे इंटरनेट, तो इंटरनेट इसकी एग्जाम्पल है। तो internet all over the world होता है, तो इसीलिए इसे वाइड एरिया नेटवर्क बोला जाता है। एक और नेटवर्क है पैन। वैसे तो ये लोकल एरिया नेटवर्क के अंडर ही आता है, लेकिन कई बार इसे अलग कैटेगराइज कर दिया जाता है। तो पैन की फुल फॉर्म होती है पर्सनल एरिया नेटवर्क। अच्छा, कई बार इसके आगे डब्ल्यू लगा होता है या फिर यहां पे भी डब्ल्यू लगा होता है, तो डब्ल्यू का मीनिंग होगा वायरलेस। तो वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क या फिर wireless local area network. Next question, what is ISP? तो आईएसपी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, internet service provider. तो जो कंपनीज इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? ISP. Next question, what does URL stand for? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, uniform resource locator. तो ये देखिए, जैसे यहां पे लिखा है w w w dot google com, www.gmail.com, तो ये क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो यूआरएल इन पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले है HTTPS। तो HTTPS क्या है? एक प्रोटोकॉल। HTTP की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और ये लास्ट में जो S आपको नजर आ रहा है इसका मीनिंग होता है सिक्योर। तो कई बार ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि ये जो लास्ट में S है इसका क्या मीनिंग है, तो इसका मीनिंग है सिक्योर। उसके बाद www.businessinsider.com, तो ये क्या है? डोमेन। उसके बाद ये स्लैश से हमें पाथ का पता चलता है, और उसके बाद ये जो आपके सामने यहां पे नजर आ रहा है ये है एक वेब पेज। तो एक वेबसाइट में बहुत सारे वेब पेजेस हो सकते हैं। Next question, which of the following are important characteristics of database management system? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, all, means 1 2 3 4। तो ये सारी की सारी ऑप्शंस करेक्ट हैं। तो ये सारी की सारी ऑप्शंस डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की करेक्टरिस्टिक्स हैं। अच्छा, कई बार एसिड की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, तो इसका भी मीनिंग आपको पता होना चाहिए। तो ए का मीनिंग होता है एटॉमिसिटी, सी का मतलब होता है कंसिस्टेंसी, आई का मीनिंग होता है इंटीग्रिटी, एंड डी का मीनिंग होता है ड्यूरेबिलिटी। तो ये देखिए, ये सारी की सारी डीबीएमएस की करेक्टरिस्टिक्स हैं। डीबीएमएस से रिलेटेड आगे भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, उसमें मैंने advantages and disadvantages of DBMS भी डिस्कस की हैं। आप उस वीडियो को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से या फिर चैनल पे जाके कभी भी देख सकते हो। Next question, which of the following option is incorrect on given statements? तो इनमें से इनकरेक्ट कौन सी स्टेटमेंट है? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, second statement is incorrect. तो ये देखिए, स्ट्रीम का क्या मीनिंग है? It refers to a sequence of files. तो ये स्टेटमेंट गलत है। Next question, which of the following type of devices is computer microphone? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि माइक्रोफोन क्या है। तो माइक्रोफोन क्या होता है? जो डिवाइस हमारी वॉइस को कैच करता है और वही वाली वॉइस जो है वो हमें स्पीकर पे सुनती है। तो माइक्रोफोन किस तरह का डिवाइस है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, input device.
तो ये देखिए, ये काफी सारे इनपुट डिवाइसेस आपको नजर आ रहे हैं, जैसे mouse, keyboard, scanner, microphone, light pen, OCR etcetera. Students, अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो आप student success channel by JS Dhanju को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करो ताकि आपके फ्रेंड्स भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सकें। Thank you for watching.